आज शायद वो जीथ ही जाएगी आज शायद वो अपना मुकाम हासिल कर लेगी सच बताओं तो डर भी नहीं लगता है बलकि मैं ठक गया हूँ इंतिजार करते करते अक्सर लोग अपनी रोजमर्रा की जिंदिगी में यही सोचते हैं कि मौस से डर क्यों लगता है इसलिए क्योंकि वो हमें बेजान करके चली जाती है चाफिर इसलिए क्योंकि बेजान होने की सोच कोई हम नहीं समझ सकते सब कुछ एकदम रुख जाना मेरी आखे को ली है मैं देख सब सकता हूँ मगर ना बता सकता हूँ ना महसूस कर सकता हूँ मुझे तो शायद ये पता भी नहीं होगा कि मैं देख रहा हूँ जिंदगी के बाद का जो ये अंदेरे से बरा खाली पन है मुझे शायद उसी को जीने से डर लगता है विडम बना भी देखो उस समय को महसूस करने के लिए भी मेरे मुझे जीना शवद ही निकल रहा है मगर सच ये है कि मुझे इस बात का डर है कि मैं अब रुक रहा हूँ मैं अब फिर कभी उकता दिन और डलती शाम नहीं देख पाऊँगा मेरे हवाजों की गुंच कोई नहीं सुनेगा मेरा नाम भी लोग भूल जाएंगे मेरे शरीर को वो जला देंगे और मेरा अस्तितू वहीं खतम हो जाएगा मुझे शायद डर इसलिए लग रहा है क्योंकि ये मेरा आखरी दिन है अगर आज नहीं तो कल होगा कल नहीं तो परसो मैंने जीवन में बहुत कुछ चीजों को सही समय नहीं दिया और अब इस निकलती होई सांसों की साथ मैं उन सारे बलों को एक साथ जीना चाता हूँ पहले जिन्दगी ने तड़पाया था और अब मौत तडपा रही है कर दो कर दो आज ज्कान मौत कर दो